Welcome TechVideo Guru, मैं आपका विकास आपका अपने चैनल में एक बार फिर स्वागत करता हूं। तो आप चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक यहाँ पे अवेलेबल है, इसको भी आप ज्वाइन कर लें, जिससे कि आपको आने वाले वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो आज हम आपको बताएंगे O LEVEL या A LEVEL जो भी बच्चे हैं, अगर वो पास कर चुके हैं या नहीं कर पा रहे हैं तो उनको सर्टिफिकेट कैसे मिल सकता है और मात्र आप एक सौ पचास रुपये पे करके भी Nielit का सर्टिफिकेट कैसे प्राप्त कर सकते हैं, इसके बारे में आज आपको हम अपडेट देंगे। ठीक है, तो पूरी वीडियो कंप्लीट देख लीजिएगा, इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, आपके लिए हेल्पफुल होगी। तो देखिए, पहले आपको थोड़ा सा रूल हम बता देते हैं, यानी कि सर्टिफिकेट आपको कब मिलता है। जब आप O LEVEL कर रहे होते हैं और आप चार पेपर पास कर लेते हैं, प्लस चार प्रैक्टिकल पास कर लेते हैं, प्लस एक अपना प्रोजेक्ट सबमिट कर देते हैं Nielit को, उसके बाद आपको विद इन सिक्सटी डेज के अंदर ऑनलाइन आपको एक सर्टिफिकेट जारी किया जाता है, जो कि कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलता है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, जैसे कि मान लीजिए मैं कोई एक सर्टिफिकेट ओपन करता हूँ तो ये अभी ओल्ड पैटर्न के हैं, क्योंकि अभी न्यू पैटर्न के सर्टिफिकेट जो हैं वो इस बार हमको देखने को मिलेंगे दिसंबर लास्ट तक। दिसंबर लास्ट तक न्यू पैटर्न वाले सर्टिफिकेट आ जाएंगे। तो कुछ इस प्रकार से आपको Nielit के माध्यम से सर्टिफिकेट देखने को मिलता था, जिसमें कि चार मॉड्यूल होते थे आपके, प्लस एक, एक प्रैक्टिकल होता था इस प्रकार से। अब जो होगा उसमें चार प्रैक्टिकल होंगे, तो चारों प्रैक्टिकल के यहाँ पे डिटेल रहेगी, उसके ग्रेड यहाँ पे रहेंगे और ओवरऑल परसेंटेज जो भी आपका मिलेगा वो सिक्सटी परसेंट रेशियो के अनुसार और फोर्टी परसेंट रेशियो के अनुसार वेटेज निकाल के यहाँ पे ओवरऑल परसेंटेज आपको A B C D grade मिलेगा। साथ ही यहाँ पे डिजिटल वेरीफाई भी आपको करना होता है। ठीक है, तो ये सर्टिफिकेट आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट है आपका Nielit का, जो आपको कंप्लीट होने के बाद मिलता है। सेम इसी प्रकार से आपको मिलता है A LEVEL का भी सर्टिफिकेट। देखते हैं अगर हमारे पास कहीं पे अवेलेबल है, यहाँ पे शायद अवेलेबल ना हो अभी, ठीक है, लेकिन हमारे पास अवेलेबल है, मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ। तो ओ हाँ, A LEVEL का सर्टिफिकेट कब मिलेगा? जब डायरेक्ट A LEVEL करेंगे तो टेन पेपर प्लस आपके प्रैक्टिकल कितने होंगे, five, five practical plus two project जब आप सबमिट कर लेंगे तो आपको A LEVEL का सर्टिफिकेट मिल जाएगा। उसी प्रकार से O LEVEL के बाद जब आप A LEVEL करते हैं तो आपको सर्टिफिकेट कब मिलेगा, उसके साथ आपको छः पेपर, एक प्रैक्टिकल प्लस एक प्रोजेक्ट सबमिट करना होगा तो आपको सर्टिफिकेट जारी कर दिया जाएगा। माल और ये, ये आपको कंप्लीट करना होता है पाँच साल के अंदर। पाँच साल के अंदर ओ या A LEVEL के रजिस्ट्रेशन आपके वैलिड होते हैं। मान लीजिए किसी कारणवश आप पाँच साल में एग्जाम दे रहे थे और आप पास नहीं कर पाए, आप फेल हो गए, ठीक है, आप पाँच साल भी आपका री रजिस्ट्रेशन भी कर लिया, उसके बाद भी फेल हो गए, आप पास नहीं कर पा रहे हैं, या फिर आप बीच में ही ड्रॉप कर रहे हैं, आपकी कहीं पे जॉब लग गई है, या फिर आप कंटिन्यू नहीं करना चाहते हैं, तो उस केस में आपके लिए Nielit ने एक सर्टिफिकेट बनाया है, जिसको कि बोलते हैं module certificate. ठीक है, module certificate का मतलब होता है जिस भी मॉड्यूल का आप एग्जाम दे चुके हैं उसमें अगर आप पास हो गए, मान लीजिए आपने एम वन आर फाइव का एग्जाम दिया और आप उसमें पास हो गए और आपके पाँच साल कंप्लीट हो गए और आप अब बाकी के जो एग्जाम है नहीं देना चाहते हैं, वहीं पर ड्रॉप करना चाहते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, उस एम वन आर फाइव का सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगा। तो उसको अप्लाई करने के लिए बहुत सिंपल सा तरीका है। और एक और अपडेट है कि पहले जो है A LEVEL में module certificate जो आपका लिंक यहाँ पे एक्टिवेट नहीं था, तो अब लेकिन आपको A LEVEL में भी module certificate आप प्राप्त कर सकते हैं। यानी कि जैसे कि मान लीजिए आपको ए फाइव का मॉड्यूल चाहिए, ए सिक्स का चाहिए, ए सेवन का चाहिए, तो उसका मॉड्यूल आपको मिल जाएगा। कैसे मिलेगा आपको बताते हैं। आपको अपनी प्रोफाइल को लॉगिन करना है और राइट साइड में module wise certificate का ऑप्शन आएगा। तो जितने आपने पास कर लिए होंगे, जैसे O LEVEL का ही प्रोफाइल है 150 यहाँ पे शो हो जाएगा। इन्होंने अभी एम वन और एम टू का एग्जाम पास किया है, तो एम वन एम टू का ये मॉड्यूल अप्लाई कर सकते हैं। सबमिट यहाँ पे कर देंगे और पेमेंट कर देंगे। विद इन सिक्सटी डेज के अंदर ऑनलाइन आपका है module certificate आ जाएगा। ठीक है, उसको डाउनलोड करने के लिए आपको जाना है यहाँ पे certificate dot nielit dot G O V dot in और नीचे यहाँ पे जाके आपको सेलेक्ट करना है module wise certificate, course select करना है O LEVEL, और जो भी आपने मॉड्यूल अप्लाई किया, देखिए यहाँ पे सारे नाम यहाँ पे लगभग आ जाते हैं। ठीक है, तो जो सभी आपका कोर्स हो, देखिए न्यू वाले ओल्ड वाले सभी यहाँ पे अवेलेबल हैं। ठीक है, अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे न्यू और ओल्ड दोनों को ही ऐड कर दिया गया। तो जैसे पाइथन का है, मान लीजिए पाइथन को आपने सेलेक्ट कर लिया, रजिस्ट्रेशन नंबर, अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल के इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, अगर A LEVEL का है तो देखिए A LEVEL पे क्लिक करेंगे तो A LEVEL के जितने भी मॉड्यूल हैं देखिए यहाँ पे ओल्ड न्यू सभी आ गए हैं। ठीक है, इलेक्टिव वाले भी आ गए, नाइन पॉइंट थ्री है, टेन पॉइंट थ्री, ए टेन पॉइंट वन टू सब देखिए आ गए। किसी का भी आप module certificate प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आपको कुछ इस प्रकार से देखिए, मैं अगर आपको दिखाना चाहूँ तो ये यहाँ पे दिखाई देता है। तो ये तो ओल्ड है हमारे पास, अभी जो आपको मिलेगा न्यू वाला थोड़ा सा अलग मिलेगा, इसको बोलते हैं modular certificate. यहाँ पे आपको जिस भी मॉड्यूल के, जैसे कि इन्होंने एम वन आर फाइव का, एम वन आर फोर का मंगाया, ओल्ड है, तो इसी प्रकार से आप मंगा सकते हैं। ठीक है, अब आप बोलेंगे सर इसका बेनिफिट क्या है, तो देखिए सिंपल सा इसका एक ही बेनिफिट है, ऐसे अवार्ड, आप इसको ऐसे अवार्ड ले सकते हैं, यानी कि जैसे कि आप किसी गवर्नमेंट जॉब में या प्राइवेट जॉब में अप्लाई करते हैं, तो देखिए गवर्नमेंट गवर्नमेंट जॉब में तो ये एलिजिबल नहीं होगा कि ठीक है, क्योंकि वहाँ पे कंप्लीट हमको सर्टिफिकेट चाहिए होता है, जो कि मैंने दिखाया ओरिजिनल वाला जिसमें कि चार प्रैक्टिकल ये सारा बात जो मिलता है वो। लेकिन मॉड्यूल वाला अगर सर्टिफिकेट आपको लगाना है, ऐसे अवार्ड आप लगा सकते हैं, ऐसे एक्सपीरियंस आप लगा सकते हैं गवर्नमेंट जॉब में जहाँ पे डिमांड ना की गई हो कि नालेट का O LEVEL चाहिए। ठीक है, जहाँ पे सिंपल सा लिखा हो कंप्यूटर सर्टिफिकेट हो, एक महीने दो महीने तीन महीने का, वहाँ पे आपका लग जाएगा easily M one M two किसी का भी आपने मॉड्यूल डाउनलोड करके लगा सकते हैं। इसी प्रकार से प्राइवेट कंपनीज जो होती हैं डेटा एंट्री के लिए या अकाउंटेंट के लिए, वहाँ पे भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो वहाँ पे ये आपके लिए बेनिफिट देगी।
बेकार नहीं होता है कोई भी सर्टिफिकेट। तो ये तो मैंने आपको प्रोफाइल दिखा दी O LEVEL की। अब देखिए A LEVEL की मेरे पास जो प्रोफाइल अवेलेबल है, मैं A LEVEL का भी मॉड्यूल दिखा देता हूँ। अभी तक हो सकता है आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ओ और A LEVEL के जो भी बच्चे हैं वो module certificate के लिए अप्लाई कर सकते हैं अगर वो पाँच साल के अंदर नहीं पास कर पा रहे हैं या फिर बीच में ही ड्रॉप कर दे रहे हैं अपना मॉड्यूल, तो मैं आपको यही हिदायत दूंगा कि आप वन फिफ्टी रुपये पेमेंट करके जितने भी आपके मॉड्यूल आपने क्लियर किए उन सभी के module certificate एक साथ अप्लाई कर देंगे तो एक ही साथ आपके आ जाएंगे, ठीक है। तो अभी देखिए मैं A LEVEL की प्रोफाइल ओपन कर रहा हूँ और ये जो स्टूडेंट हैं हमारे, अभी इनका कंप्लीट नहीं हुआ है, ठीक है। अभी तो इनका एग्जाम चल ही रहा है, फिलहाल इनको अभी जरूरत नहीं है module certificate की। अब जैसे कि इन्होंने देखिए सात पेपर पास कर लिए हैं, ठीक है। अब ये A LEVEL के बच्चे हैं और होम पे जब आप जाएंगे तो यहाँ पे module certificate का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। जैसे हम यहाँ पे जाएंगे A LEVEL सेलेक्ट करेंगे, डेढ़ सौ रुपये का ऑप्शन ओपन हो जाएगा और यहाँ पे देखिए इनने जितने ही मॉड्यूल पास किए हैं ये इन सभी के module certificate अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि ए वन का इनको चाहिए या फिर ए एट का चाहिए, तो किसी पे भी क्लिक करके पेमेंट करके आप इजीली यहाँ पे सर्टिफिकेट ले सकते हैं, ठीक है। तो ये इसका प्रोसीजर है अप्लाई करने का और थर्टी डेज़ के अंदर मिनिमम forty five days fifty days के अंदर आपका सर्टिफिकेट यहाँ पे आपका आ जाता है। आपको जाना है, यहाँ पे सिलेक्ट करना है और डाउनलोड करके दे सकते हैं। अगर यहाँ पे इनवैलिड बताता है तो दस पंद्रह दिन और वेट कर लीजिए, तीस दिन और वेट कर लीजिए, आपका आ जाएगा, ठीक है। तो ये है सिंपल सा स्टेप। वन फिफ्टी रुपये में आप A LEVEL के कोई भी सर्टिफिकेट मॉड्यूल प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही आपका O LEVEL की कोई भी module certificate वन फिफ्टी रुपये में आप इजीली प्राप्त कर सकते हैं इस तरह से, जो कि बेनिफिट होंगे आपके प्राइवेट जॉब में ऐसे अवार्डेड सर्टिफिकेट और गवर्नमेंट जॉब में भी ऐसे अवार्डेड ऐसे एक्सपीरियंस आप इसको लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। जहाँ पे Nielit का O LEVEL CERTIFICATE मांगा और डोइक सर्टिफिकेट, वहाँ पे मत लगाइएगा, वहाँ पे आपका ये एलिजिबल नहीं होगा, ठीक है। तो thank you for watching.